गाजर का हलवा हम सबकी फेवरेट डिश है और सर्दियाँ तो इसके बिना अधूरी हैं, लेकिन इसको बनाने में काफ़ी टाइम लगता है और अगर इंग्रेडिएंट्स का परफेक्ट कॉम्बिनेशन ना बने तो अच्छा भी नहीं बनता है। आज मैं वंदना food on mood kitchen में लेकर आई हूँ बिना झंझट, बहुत ही कम समय में बिल्कुल परफेक्ट टेस्ट टेक्सचर वाला गाजर का हलवा जो आप बड़ी आसानी से बिना झंझट बना पाएंगे। इसमें मैं शेयर कर रही हूँ कुछ सीक्रेट टिप्स एंड ट्रिक्स जिसमें आप भी एकदम परफेक्ट गाजर का हलवा बना पाएँ। हेलो फ्रेंड्स, मैं वंदना Food On Mood Kitchen में आपका स्वागत करती हूँ। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा बिना स्किप किए हुए। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हलवे के लिए चाहिए हमें गाजर। तो सबसे पहले गाजर जब भी आप खरीदें हमेशा
मोटी और लाल लाल गाजरें खरीदें, इससे हलवे का टेक्सचर बहुत अच्छा आता है।
तो हमने यहाँ चार गाजर ले ली हैं। अब हम इसका टॉप और बॉटम को कट कर लेंगे और अब इसको हम पीलर से छील लेंगे, जो ऊपर का छिलका है ना वो हटा देंगे इस तरीके से, और उसको अच्छे से फिर वॉश कर लेंगे। तो इस तरीके से हम सारी गाजरों को छील लिया है और वॉश भी कर लिया है, अच्छे से वॉश किया है हमने। तो अब इसको हम ग्रेट करेंगे। तो मैंने यहाँ पर ग्रेटर ले लिया है और एक बड़ा सा बाउल ले लिया है। तो ग्रेटर करते समय हमें महीन वाला ग्रेटर चाहिए। महीन वाले ग्रेटर से आप जब भी गाजर का हलवा बनाएं तो छोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट कीजिएगा, इससे हमारा गाजर का जो हलवा है बहुत ही टेस्टी बनता है और टेक्सचर भी बहुत प्यारा आता है।
और ये
देखिए हमने सभी गाजरों को ग्रेट कर लिया है, ये देखिए, और बिल्कुल देखो रेड कलर है। तो अब हमने सबसे पहले यहाँ एक कुकर ले लेंगे। कुकर में हम सारी गाजरों को सेट कर लेंगे। तो हमने सारी गाजर डाल दी हैं। अब इसमें हम बिल्कुल भी पानी नहीं डालेंगे, ध्यान रखिएगा बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है। और इसमें हम दो विशिल लगा देंगे। इससे क्या है ना, हमारे गाजर के हलवे को बनने में कम समय लगेगा। और ये देखिए इसमें दो विशिल लग गई हैं और ये देखिए गाजर की क्वांटिटी है वो भी कम हो गई है, ये देखिए। तो इसको हम निकाल लेंगे। बहुत प्यारा कलर भी आया है। तो इसको अब हम निकाल लेते हैं। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ पास से, एकदम रेड रेड लग रही है। और ये देखिए सॉफ्ट भी हो गई है गाजर हल्की। ज़्यादा विशिल नहीं लगानी, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर हमने कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई में हमने घी डाल लिया है। घी से बहुत अच्छा टेस्ट आता है और शाइनिंग आती है। तो हम पहले गाजरों को घी में अच्छे से फ्राई करेंगे। तो ये देखिए मैंने सारी गाजर कढ़ाई में डाल ली है और अच्छे से फ्राई करूँगी जब तक कि इसकी क्वांटिटी कम नहीं हो जाती है, एकदम फ्राई नहीं हो जाती है। तो मैं इसको करीब पाँच से सात मिनट इसको फ्राई करूँगी।
यकीन मानिए फ्रेंड्स, अगर आप इस तरीके से हलवा बनाएंगे तो हलवा बनाने में आपको कम समय भी लगेगा और आपका हलवा बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरीके से। तो यहाँ पर मैंने पाँच से सात मिनट फ्राई कर लिया है। गाजर की जो क्वांटिटी है वो भी कम हो गई है और ये देखिए एकदम फ्राई हो गई है। तो यहाँ पर मैंने दूध ले लिया है, ये मैंने आधा लीटर दूध लिया है। देखिए मैं दूध का भी ज़्यादा इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, ये आधा लीटर दूध है, बिना पानी मिले हुआ है और उसको मैंने गर्म कर लिया था एक बार, तो वो डाल दूँगी मैं। इस तरह दूध डालने से हमारे जो हलवा जो बनाएंगे उसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और दानेदार बनेगा। हमारे जो हलवे में जो दाने पड़ते हैं ना वो बढ़ जाएंगे। तो जब भी आप इस्तेमाल करें तो बिना पानी वाला दूध इस्तेमाल करें। तो इसको मैं पकाऊंगी, फ्लेम को हाई कर देती हूँ मैं, जिससे कि जल्दी बन जाएगा हमारा हलवा। और जब तक पकाएंगे जब तक कि दूध एब्जॉर्ब हो जाए, यानी कि जो दूध की क्वांटिटी है बिल्कुल कम हो जाए। तो इसको हम पकाएंगे। इसको पकाने में पाँच मिनट लगेंगे। तो इसमें आप जो भी ड्राई फ्रूट डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर बादाम डाल रही हूँ, जिससे कि जो बादाम है वो काफ़ी सॉफ्ट हो जाएंगी। इसमें आप काजू भी डाल सकते हैं, लेकिन अभी किशमिश मत डालिएगा क्योंकि दूध हमारा फट जाएगा। तो किशमिश को हम बाद में डालेंगे लास्ट में। और ये देखिए दूध है वो बिल्कुल भी ऑब्जर्व हो गया है। ये देखिए तो जो मतलब दूध बिल्कुल गाजर में एकदम मिक्स हो गया है। तो अब हम स्टेज पर चीनी डाल रहे हैं। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं यहाँ आधी कटोरी डाल रही हूँ क्योंकि गाजरों में भी मिठास होती है, तो इस चीज़ का ध्यान में रखते हुए चीनी डालें आप। तो अच्छे से मिक्स करेंगे और जो चीनी है वो भी अब पानी छोड़ेगी। तो इसको भी करीब हम तीन मिनट पकाएंगे। गैस की फ्लेम को हमने लो टू मीडियम करेंगे, हाई नहीं करनी है, नहीं तो हमारा हलवा है वो जल जाएगा। और थोड़ा बहुत चलाते रहेंगे साथ ही साथ हम। इसको हम जब तक चलाएंगे जब तक कि जो चीनी है वो भी ऑब्जर्व नहीं हो जाती है। इसको भी पकाने में हमें तीन मिनट लगेंगे करीब। तो अब हम अपने हलवे को और भी टेस्टी बनाने के लिए यहाँ पर हमने मावा ले लिया है। तो इसमें से मैं अभी आधा मावा डालूंगी, सिर्फ पूरा मावा नहीं डालूंगी, आधा मावा डालूंगी। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं मावे को। ये देखिए तो जो मावा है वो अच्छे से मिक्स हो गया है गाजरों में। ये देखिए बहुत अच्छा टेस्ट आता है, ज़रूर डालिएगा। वाह, मेरे मुंह में तो पानी आ रहा है अभी से ही। और अब हम यहाँ पर किशमिश डालेंगे। इस स्टेज पर डालने से किशमिश है जो हमारी वो सॉफ्ट भी हो जाएंगी, क्योंकि दूध बिल्कुल भी नहीं रहा इसमें अब। तो अब हम यहाँ पर किशमिश डाल देंगे। आप जो भी ड्राई फ्रूट डालना चाह सकते हैं वो डाल सकते हैं, या जो स्किप करना चाहते हैं तो वो स्किप भी कर सकते हैं। फ्लेवर देने के लिए अपने हलवे को हम यहाँ पर इलायची डाल रहे हैं। मैंने जो इलायची थोड़ी सी क्रिस कर ली थी, तीन से चार इलायची के दाने निकाल लिए थे, अच्छे से क्रिस कर लिए थे, वो डाल देंगे। आप चाहें तो इलायची पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं या रोज़ वाटर का भी यूज़ कर सकते हैं।
तो ये देखिए जो हमारा हलवा है वो रेडी हो गया है बन करके। तो ये इसको आइए हम गर्मा गर्म सर्व करते हैं। ये देखिए बहुत ही परफेक्ट कलर आया है हमारे हलवे का। ये देखिए, तो इसको मैं एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देती हूँ। वाह, तो हमें हलवे में पकाने में सिर्फ पंद्रह मिनट लगे हैं। पंद्रह मिनट में हमारा हलवा रेडी हो गया है बन करके। और हमने इसको गार्निश कर दिया है चिरौंजी से। बादाम को कट करके मैंने डाल रही हूँ यहाँ पर। और अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ थोड़ा सा नारियल, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है फ्रेंड्स। आप जो चाहे डाल सकते हैं, अगर जो ड्राई फ्रूट आप स्किप करना चाहते हैं वो स्किप भी कर सकते हैं। ये देखिए, मैं आपको दूसरी तरीके से भी गार्निश करना बताऊंगी। तो ये हमने एक तरीके से गार्निश किया है, तो इस तरीके से भी आप इस हलवे को सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आने पर लाइक ज़रूर कीजिएगा और ज़रूर ट्राई कीजिएगा इन सर्दियों और न्यू ईयर पे तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये देखिए, हमने यहाँ पर जो मावा छोड़ा था ना आधा, तो उससे भी मैंने गार्निश कर दिया है और उसके ऊपर मैंने ड्राई फ्रूट डाल दिए हैं और कोकोनट डाल दिया है। वाह, इस तरीके से भी आप गार्निश कर सकते हैं अपने हलवे को। मैं तो इस हलवे को अब टेस्ट करने जा रही हूँ। ये देखिए। तो फ्रेंड्स, यदि आप मेरी वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मेरी नई रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। और यदि आप फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिएगा, साथ में लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आगे ऐसे ही सिंपल या डिलीशियस रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.